हेलो एबरीवन टेरट विद एम सिंग में मैं एम सिंग आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ हमेशा की तरह morning में मैं आ गई हूँ आपके person की collective level पे current energies और उनका next action आपकी तरफ क्या होगा ये हम देखने की कोशिश करेंगे तो यहाँ पर इस deck से हम देखेंगे आपके person की collective level पे अभी इस वक्त क्या सोच है क्या energy है क्या situation है और इस deck से हम देखेंगे आपके person की current feelings आपको लेकर सो शुरू करते हैं देखते हैं क्या energies निकल कर आती हैं आपके person की collective level पे प्लीज गाइड करें इंजल्स मेरे viewers के partners की collective level पे current situations क्या चल रही है प्लीज गाइड करें first card जो आया है वो है nine of cups आप में से बहुत सारे लोगों के person की जो energy है उसमें कोई wish इनकी पूरी हो चुकी है या होने वाली है definitely किसी wish को लेकर बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं इन्होंने कोई प्रात्ना की है कोई जैसे हम कहते हैं दुआएं मांगना मनोतियां मांगना तो इन्होंने कुछ न कुछ ऐसा है जो इन्होंने affirm किया हुआ था और वो चीज़ें पूरी हो चुकी है या होने वाली है ऐसा इनको believe है second यहाँ पर है five of swords बहुत सारे लोगों के person की energy में ये भी नज़र आ रहा है कि आपके person अपने wish को पूरा करने के लिए अब किसी भी हद तक जा सकते है या तो इन्होंने recently अपने wish को पूरा करने के लिए किसी से conflict की है किसी से बहस हुई है यहाँ पर यह भी हो सकता है कि आप में से बहुत सारे लोगों के person aggressive हो गए हैं अपने wish को पूरा करने के लिए मतलब होता ना कि एक जिद्धी पन होता है कि नहीं मुझे तो ये चाहिए ही चाहिए या मुझे ये करना ही करना है तो वो energy है यहाँ पर third card जो हमारे पास है वो है the world आपके person completion में आना चाहते हैं इनकी सोच में completion है ये अगर किसी भी तरह के karmic cycles में है कुछ इनके past life करमाज हैं जो की आप दोनों के बीच में आ रहे हैं इस relationship के बीच में आ रहे हैं ये trigger कर रहे हैं इनको तो ये उन करमाज को भी heal करते हुए नजर आ रहे हैं then we have ten of cups मैंने अभी कहा ना completion की energy है and we have ten of cups तो बहुत सारे लोगों के person marriage को लेकर commitment को लेकर इस relationship में बहुत ज़ादा serious है and ये card wish fulfillment के नीचे ही आया है ace of cups new beginning चाहते हैं अपनी life में अपनी love life में freshness चाहते हैं जितनी भी past की कड़वाटे हैं उन सब को निकाल बाहर फेकना चाहते हैं बहुत ही ज़ादा positive है इस relationship को लेकर देखिए reading के शुरुवात ही अगर wish fulfillment से हुई है तो यहाँ पर इनकी wishes भी समझ में आ रही हैं last card है hanged man definitely आपके person आपके बारे में बहुत ज़ादा सोचते हैं और आपसे move on नहीं कर पाए हैं अभी भी अगर आप दोनों में break up situation है, no contact situation है तो भी आपके person इस relationship से बाहर नहीं निकल पाए हैं यह आपके बारे में ही सोचते हैं let's clarify all the cards 9 of cups को clarify किया है 10 of pentacles ने तो इनकी wish क्या है यह आपको पता चल गया इनकी wish है आपके साथ unite होना, आपके साथ completion में आना आपके साथ आगे बढ़ना इस relationship में 5 of swords को clarify किया है 5 of wants ने major change major change 5-5 की energy है इनके life में जो भी situation है जो भी interfere करने की energy है यह अपनी intuition से उन चीज़ों को change करना चाहते है उन decisions को right way में लेना चाहते है जो decisions आपको लेकर है the word को clarify किया है judgment ने 20 and 21 तो यहाँ पे definitely यह completion का judgment है karmic cycle भी यहाँ पर नज़र आ रही है बहुत सारे लोगों की 10 of cups को clarify किया है 3 of wants ने मतलब आपके person आपके साथ completion चाहते हैं और यह completion के लिए इन्होंने काफी समय से wait किया है जैसे होता है ना इनसानने कुछ dream देखा है लेकिन उसको पूरा करने के लिए सालों लग गए उस तरह की energy है 8 of cups को clarify किया है 7 of swords ने अपने इन्हें बहुत बार बोला हो कि proposal क्यों नहीं दे रहे शादी क्यों नहीं commitment क्यों नहीं दे रहे या बात चीट तो करते हैं बट offer क्यों नहीं कर रहे हैं कि हाँ मैं आपसे ही शादी करूँगा या करूँगी या हमिशा भागते रहते थे बट अब इन्हों ने ये बात को clear कर लिया है कि मुझे किसके साथ नहीं शुरुआत करनी है and hangman को clarify किया है princes of pentacles ने मतलब आपके person move on नहीं कर पाते हैं कभी न कभी इनको इतनी ज़ादा आपकी याद आती है कि ये lot कर वापस आते हैं बहले आपका हाल चाली ले आपको ऐसा लगे कि यार इतने दिन के बाद ये message किया और वो भी सिर्फ hi hello good morning या क्या चल रहा है उसके बाद फिर से normal तो आपको ऐसा लग रहा होगा कि या ये आता ही क्यों है या आती ही क्यों है जब इसको मुझे commitment नहीं देनी है बट actually में बात ये है कि आपसे move on ही नहीं कर पाते है और इन्हें ये भी समझ में नहीं आता कि ये commitment कैसे दे तो ये stuck हो गए हैं बीच में तो ये energies guys current situation में निकल कर आई है hope आप में से काफी लोगों से ये situation resonate करे आपके person की let's check current feelings especially आपको लेकर अभी इस वक्त आपके person क्या सोच रहे है क्या ये आपको याद कर रहे हैं, miss कर रहे हैं क्या आपसे कुछ बोलना चाहते हैं, कुछ कहना चाहते हैं ये आपसे ये बोलना चाहते हैं कि just go with the flow जैसे भगवान ले चल रहे हैं, चलते जाओ, आँख बंद करके विश्वास के साथ second message जो है, वो है the divine masculine, बहुत सारे लोगों के person बहुत ज़्यादा mature हुए हैं इस relationship को लेकर उनके अंदर बहुत ज़्यादा dedication आई है बहुत ज़्यादा serious हुए हैं relationship की importance को समझ रहे हैं, आपके साथ उनका कुछ न कुछ divine connection है ऐसा भी इन्हे feel हो रहा है आपको बहुत ज़्यादा appreciate करते हैं, आपकी बहुत ज़्यादा respect करते हैं इन्हें ऐसा लगता है कि आप एक बहुत ही pure soul हो, एक बहुत ही divine soul हो और अगर आपको इन्होंने hurt कर दिया, तो ये बहुत गलत हो जाएगा ये आपको इसलिए भी respect करते हैं कि आपने अपनी self respect रखी है आपने अपने आपको grow किया है, साथी साथ ये खुद की भी इज़त करना चाहते हैं नहीं चाहते हैं कि ये suffering में life बिताएं कि इन्होंने किसी pure soul को hurt कर दिया या इन्होंने किसी को प्यार मौबत करने के बाद commitment नहीं दी इनके अंदर भी एक guilt की भावना है कि नहीं, अगर मैंने proposal दिया था मैंने इस relationship को serious लिया था, तो मेरी जिम्मेदारी है कि मैं commitment भी दूँ ये step by step right direction में जाने की energy है वापस आने की energy है, आप मेंसे बहुत सारे लोगों के person ये भी बताना चाहते हैं कि ये return आ चुके हैं, आपके life में याने वाले हैं, ये बहुत जल्द आएंगे and the last card we'll take is love definitely love life में बहुत ही positive energy है guys, आपके person की जो chakra blockages हैं, वो काफी हद तक heal हो चुके हैं ये भी energies यहां current energy में निकल कर आई है hope आपको ये reading से काफी guidance मिली हो देखते हैं, next action क्या निकल कर आता है, आपके person आपकी तरफ, क्या action लेने वाली है, या लेने वाले है please guide कर angels next action क्या होने वाला है, मेरे viewers की तरफ, उनके person का reading की शुरुवात हुई है, third party से किसी तरह की conflict हो सकती है again we have double five energy, जैसा कि हमने current energy में देखा था कि ये obstacles से लड़ सकते हैं, तो आप दोनों के बीच में जो भी obstacles हैं, उनसे इनकी fight argument हो चुकी है या होने वाली है sorry, थोड़ा सा मेरा गला जो है, वो खराब है, तो अगर आपको आवास थोड़ी कम आ रही हो, तो kindly adjust next action harmony, relationship heal हो रहा है, union की energy है with success, बहुत सारे लोगों के person unite होंगे, आपके लिए जो number important है, वो है number five, massive union की energy है, collectively ये union होगा, और ये जो new moon है ये बहुत powerful new moon होगा, ये new moon कार्मिक्स के लिए बहुत trigger वाला होगा, और जहां भी energy positive है, अगर आप थोड़े भी positive है, आपको divine पर faith है, आपने सचे दिल से surrender किया है, तो ये जो new moon है, जो आने वाला है, ये आपके लिए blessings लेकर आने वाला है, ऐसी energy यहाँ पर नजर आ रही है, तो आपके लिए जो number important है guys, वो है five, हो सके तो solar plexus meditation जरूर करें, solar plexus chakra क्या होता है, और उसे कैसे heal करना है, इस पर मैंने already video बना रखी है, एस्ट्रो विदम सिंग पे, आप जाएं और एक घंटे के अंदर, आप सभी chakra के videos देखें, सीखें, और आपको ऐसा feel हो कि आपके कौन से chakra blockage है, आप उस पर काम करें angels की तरफ से, क्या messages है, मेरे viewers के लिए, मैंने 1111 पे video बना दी है, एस्ट्रो विदम सिंग पे, और अब मेरा जो next number है, वो है 786, मेरे, जाने दीजे, reading में ही बताऊंगी, मतलब वीडियो में ही बताऊंगी, 786, प्लीज गाइड करें angels, मेरे viewers के लिए, क्या message है, big happy changes, big happy changes guys, कुछ major changes होने वाले है, forgiveness, कुछ चीजों को आप उनकी माफ करेंगे, कुछ चीजों को वो आपकी माफ करेंगे, look for a sign, angels आपके साथ हैं, आपको कोई नो कोई sign जरूर मिलेगी, let go करना सीखेंगें चीजों को, पुरानी चीजों को भूल जाएं, negativity उसको let go करें, tata bye bye, सबको tata bye bye, जो भी negativity हैं, communicate clearly, जब भी आपसे बातचीत होगी, अगर especially 5 घंटे 5 दिन के अंदर बातचीत होती है, तो clear communication करें, और थोड़ा सा इंतजार करें, wait करें, patience रखें, चीज़ें धीरे धीरे ही सही, ठीक होगी, you are ready, आप ready हैं, इस relationship के लिए, आपके person भी बहुत जल्द ready हो रहे हैं, तो ये थी आज की reading, hope आपको कुछ न कुछ clarity या guidance जरूर मिली होगी, reading पसंद आई हो, जरूर like करें, thank you so much guys, bye bye,